दिब्य बचन, सत्य बचन, अमर बचन, जीवीर बचन सैना बामा बारीना बामा बगर दिजा निरिजा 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 दिव्य बचन सच बचन अमर बचन दिव्य बचन दिव्य बचन दिव्य बचन पित्र शास्त्र हमें बताता है कि प्रबु ये कहता है कि मेरी वाणी हतोडे के जैसी है जो चटान पर पढ़ते ही उसे टुकडे टुकडे कर देती है आज की सदी की विडंबना ये है कि लोगों को अपने धरम शास्त्र का ज्यान नहीं है वो प्रभू की बातों को सुनना नहीं चाते हैं और यदि सुनते हैं तो उन पर चलना नहीं चाते हैं और यदि चलने का प्रयास भी करते हैं तो लोग उन्हें भटका देते हैं और वे भटक जाते हैं इसलिए प्रभू का वचन हमें बताता है कि इस द्रोधकार कहता है कि तेरी शिक्षा की व्याख्या मुझे क्या प्रदान करती है जीवन प्रदान करती है मेरा पत्थ प्रदशन करती है मेरा पत्थ आलोकित करती है इसलिए आज का जो वचन परमेश्वर ने दिया है वो ये है कि प्रभु ने कहा कि मेरे बच्चों से कहो कि ये मेरी इच्छा पर चलना सीखें तो आज का जो पहला संदेश प्रभु देना चाता है वो ये है कि विश्वासी प्रभु की इच्छा पर चलना सीखें विश्वासी प्रभु की इच्छा पर चलना सीखें दूसरा संदेश प्रभु देना चाहता है कि आप और मैं उसके सानिद में रहना सीखे और संतियोहन लिखता है अध्याई 15 में कि जो मुझ में रहता है मैं उसमें रहता हूँ प्रभु येशु ने कहा जो मुझ में रहता है मैं उसमें रहता हूँ और जो मुझ में रहता है वो बहुत अधिक फल उत्मन करता है क्योंकि मुझ से अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते हैं एक विश्वासी के लिए प्रभु के मार्ग पर चलने वाले व्यक्ति के लिए एक अनियाई के लिए प्रभु से जुड़े रहना अनिवारिय है एक मनुष्य के लिए इस धर्ती पर रहते हुए भी परमेश्वर से परमेश्वर के वचन से जुड़े रहना अनिवारिय है प कि मैं आपके साथ जुडा रहूंगा। एक तीसरी मुख़्े बात है कि परमेश्वर को हम उतना बड़ा देखें जितना बड़ा वो है। मैं बार-बार आप लोगों से यही आगरह करता हूं। You should see the Lord as big He is. उसे हम अपने विचारों के अनुसार नहीं परन्तु जैसा वो है, जैसा धर्म शास्त्र बताता है, हम उसे वैसा देखने की कोशिश करें। वो जितने बड़े काम कर सकता है, हम उतने बड़े कामों को देखने की कोशिश करें। वो जो रहेस्य और चमतकार दिखा सकता है, प्रकट कर सकता है, हम उसे उसी तरहां से देखने की कोशिश करें हम परमेश्वर के मार्ग पर जब चलते हैं, तो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार चलने की हम कोशिश करें परमेश्वर के हिर्दे में अपने आपको समर्पित करें अनिता बाइबल कहती है कि मनुश्य को इसे क्या लाब यदि वो सारा संसार प्राप्त कर ले परन्तु अपनी आत्मा गवा दे अपना जीवन गवा दे क्या लाब है उसे हम किसके लिए प्रयत्न करते हैं हम क्यों प्रयत्न करते हैं इस जीवन में हमारा उदेश क्या है what is the purpose of our life on this earth हम वच्णों को सुनना पसंद नहीं करते हैं कोई भी व्यक्ति आज इश्वर की वानी पर ध्यान देना नहीं चाहता इसलिए नभी ये शाया लिखता है कि मेरी वानी कान लगा कर सुनो ध्यान पूरवक्त सुनो साभधानी से इसका पालन करो और ये तुम्हें जीवन प्रदान करेगी बोले आमेन हालेलुया येशु की सुती हो येशु को धन्यवाद क्योंकि बाइबल में बताती है कि जिस तरह पानी और बर्फ आकाश से उतर कर भूमी को सीचे बिना और उसे उपजाओ बनाए बिना हर्याली से ढके बिना वहां नहीं लोटते जिससे की बीज बोने वाले को बीज और खाने वाले को अनाज दे सकें उसी तरह परमेश्वर कहता है मेरी वाणी भी है जब वो बोली जाती है जब सुनाई जाती है तो अपना उदेश पूरा करके वो वापस लोटती है इस वक्त आप में से बहुत सारे लोग मेरे साथ आनलाइन कनेक्टेड हैं और वचन सुन रहे हैं प्राष्चित कर लेता है तो प्रभु का वचन सफल हो गया और अपना उदेश उसका पूरा हो गया आप सुनने वालों में से कोई एक व्यक्ति भी अपने गलत रास्तों को छोड़ कर परमेश्वर की और अभिमुक हो जाता है तो परमेश्वर की वाणी प्यारे भाईयो और वेनो फल उत्पन करती है और अपना वचन पूरा करती है अपना उदेश पूरा करके लोटती है इसलिए हम बार-बार पढ़ते हैं कि आकाश और पृत्वी टल जाए तो टल जाए प्रभु कहता है मेरी वाणी का एक मात्रा और बिंदू भी पूरा हुए बिना नहीं टलेगा इसलिए प्रभु ये कहता है कि हे मानव हे इंसान तू सावधान रहे तू सावधान रहे तेरी हर निकम्मी बात का जवाब तुससे लिया जाएगा तेरे आचरन का लेखा तुससे मांगा जाएगा क्यूंकि जो शास्त्रों में लिखा है जो बाइबल में लिखा है उसका पूरा हो जाना अनिवारिय है अगर बाइबल में ये लिखा है प्रकाशित वाक्य में कि तेरे करमों के अनुसार तेरा न्याय किया जाएगा तो ये सत्य है और ऐसा ही होगा जीवन की पुस्तक खोली जाएगी और हमारे सामने पढ़ा जाएगा हमारे अच्छे और बुरे कर्मों को पढ़ कर सुनाया जाएगा ये परमसत्य है क्योंकि ये पवित्र बाइबल का वचन है ये पूरा हुए बिना नहीं टलेगा ये शुने यदि कहा कि मैं तुम्हे जीवन दूँगा जो मेरे पास आएगा अंदकार में नहीं बढ़केगा तो ये भी परमसत्य है क्योंकि उसने कहा मार्ग सत्य और जीवन मैं हूँ हमें पानी की आवशकता है प्यारे बाईओ और बैनों हमें हवा की आवशकता है जीने के लिए और प्रभू ये कहता है संजीवन जल का जहरना मैं हूँ मैं जीवन देने वाली रोटी मैं हूँ रास्ता दिखाने वाला मार्ग मैं हूँ और जो उसके उपर चलता है वो अनंत जीवन प्राप्त करेगा बोले आमेन हालेलुईया इसलिए अपने आपको समर्पित करने की आवशकता है आज इंसान भटका हुआ है इंसान अपने ही कामों में फसा हुआ है अपनी ही दिन दुनिया में मस्त है दुनियादारी में लेन देन में रोज अपनी ही कारियों में मस्त रहता है नू के दिनों में भी ऐसा ही हुआ नू को परमेश्वर ने पहले से आगा किया था क्योंकि वो धर्मी व्यक्ती था और उससे कहा कि आज से 40 दिन के बाद लगातार 40 दिन और 40 रात तक वर्षा होगी और जल प्रले आएगा और बहुत सरे लोगों को वहाँ पर प्राश्चित के लिए वचन सुनाया गया लेकिन उन्होंने ईश्वर की वाणी पर ध्यान नहीं दिया और एक दिन ऐसा हुआ जब नू पोत बना चुका था और प्रमेश्वर की आग्या के अनुसार स्रिष्टी का एक एक पक्षियों का अपशियों का जोड़ा उसमें अंदर ले जा चुका था तो दरवाजे बंद हो गए और ईश्वर ने इस पृत्वी के उपर लगा तार 40 दिन और 40 रात वर्षा की अप्यारे भाईयों और मैंनो जल प्रले आया सब कुछ नश्ट हो गया सब कुछ नश्ट हो गया लोग खाते पीते थे शादी ब्या करते थे और यही सब हो रहा था गुमोरा, सुदोम और गुमोरा में भी ऐसा ही हुआ पाप इतना बढ़ गया कि लोगों के सिर चड़ कर बोलता था हर तरीके के अशलीलता पशु गमन और अनेक प्रकार के लोब लालच वेविचार और अशलीलता उस जगा पर थी परमेश्वर को यह देख के बड़ा दुख हुआ कि परमेश्वर ने जिस व्यक्ति को इतना सुंदर बनाया था सुर्गदूतों से थोड़ा ही छोटा बनाया था अपने प्रतिरूप बनाया था ये व्यक्ति क्या ऐसे घ्रनत काम कर सकता है एक सुंदर दाखलता उसने लगाई थी ये कडवी कैसे हो गई है जंगली कैसे हो गई और ये कडवे फल कैसे देने लगी है इसलिए उसने कहा कि मैं इसका सर्वनाश कर दूँगा मैं इसका सर्वनाश कर दूँगा इबराहीम ने कोशिश की उसको बचाने के लिए और उससे परमेश्वर से आगरे किया कि अगर इस जगा में दस लोग भी धर्मी पाए जाएंगे तो क्या फिर भी तू इसको नश्ट कर देगा परमेश्वर ने चुनोती दी कि जा अगर इस नगर में मुझे दस लोग भी धर्मी मिलेंगे तो भी मैं इसका सर्वनाश नहीं करूँगा और वाइबल कहती है कि उस जगा में दस धर्मी भी नहीं मिले प्यारे भाई और बेहनू पाप इतना जादा लोगों के सिर चड़कर बोलता था क्योंकि लोग इश्वर की वाणी को सुनना पसंद नहीं करते थे उस पर चलना नहीं चाहते थे हर प्रकार की बुराई में फसे हुए थे और परमेश्वर ने सोदोम और गमोरा के उपर गंद्रस और आग बरसाई और वो तबहा हो गया वो तबहा हो गया प्यारे भाई और बेहनुद लेकिन इसके विपरीत निन्वे के शहर के लोगों को जब प्राश्चित का संदेश सुनाया गया उनसे भी यही कहा गया था कि आज से 40 दिन के बाद निन्वे शहर नष्ट कर दिया जाएगा इसलिए प्राश्चित करो और परमेश्वर की और अभी मुख हो जाओ अभी भी समय है लोट कर चले आओ यह दिन बुरे हैं पता लगाओ कि कौन सी बातें परमेश्वर को प्रिये हैं उन्होंने स्विकार किया नभी योनस के द्वारा यह वानी उन्हें सुनाई गई और उन्होंने परमेश्वर की वानी पर ध्यान दिया चोटे से लेकर बड़े तक राजा से लेकर रंक तक सबने टाट ओड कर राख के ढेर पर बैठ कर प्राश्चित किया क्योंकि यह शाय नभी का ग्रंथ अध्याय तीस पत संक्या पंद्रा में स्पष्ट करता है प्राश्चित और स्वीकृती में तेरा कल्यान है यह सालवेशन लाइस इन रिपेंटेंस और फर्गिवनेस आपका उद्धार प्यारे भाईयो और बैनो प्राश्चित में है आपका उद्धार शमा करने में है क्योंकि येशु ने कहा यदि तू शमा करेगा तो तुझे भी शमा किया जाएगा यदि तू शमा करेगा तो तुझे भी शमा किया जाएगा तू यदि दोश नहीं लगाएगा तो तुझे पर भी दोश नहीं लगाया जाएगा तु अगर देगा तो तुझे भी दिया जाएगा उपर उठी हुई पूरी की पूरी नाब तरी जोली में डाल दी जाएगी इसलिए बाइबल कहती है इमानदारी और वफादारी को अपने गले में क्या कर दो पट्टा बान के पहन लो जैसे कोई व्यक्ती चेन में लोकेट डाल के पहनता है उस तरीके से इमानदारी और वफादारी विनम्रता और पवित्रता ये अपने से दूर ना करो क्योंकि इसके अभाव में कोई भी ईश्वर के दर्शन नहीं कर सकता पवित्रता और विनम्रता के अभाव में कोई भी ईश्वर के दर्शन नहीं कर सकता है इसलिए आज का वचन आपके लिए है आज का वचन आपके उद्धार के लिए है आज का वचन आपके घर के लिए है क्योंकि येश्व कोई साधारन शिक्षक नहीं है येशु कोई साधारन गुरू नहीं है येशु कोई पैगंबर नहीं है येशु कोई संत महात्मा नहीं है जो हम उसकी बातों को सुने और वहावाही करें वो मुक्तिदाता है एक मात्र मुक्तिदाता जिसके विशे में बाइबल हमें बताती है जिसके विशे में इतिहास गवा है जिसके विशे में लिखा गया है बाइबल बताती है कि उसने चमतकार दिखाए उसकी कबर आज भी खाली है वो कुवारी मरियम से जन लिया उसने काट के उपर अपने प्राण निच्छावर किये उसकी बगल में भाला मारा गया और उसने अपने प्राण त्यागे मेरे और आपके गुनाहों के लिए उसने प्राइश्चित किया क्योंकि यहूदियों की प्रथा में यह धारणा थी कि पश्यों का रक्त की बली अर्पित करने से पाप हरे जाते हैं ये पुरानी विवस्था में धारणा थी लेकिन नई विवस्था में जब हम देखते हैं कि इश्वर इमैनुवल बनकर येश्व के रूप में इस दुनिया में आया तो उसी प्रथा को प्रभु ने सार्थक सिद्ध करते हुए उन प्राणों को निचावर कर दिया क्योंकि किसी जीवित व्यक्ति के प्राण ही प्यारे भाईयो और बैनों दूसरे को जीवन दे सकते हैं किसी जीवित व्यक्ति का लहू ही दूसरों को जीवन दे सकता है मरे हुएगा नहीं हमारा परमेश्वर मरा हुआ नहीं हमारा परमेश्वर जीवित परमेश्वर है बाइबल हमें बताती है कि बकरों और साडों का रक्त पापों को नहीं हर सकता है बकरों और साडों का रक्त पापों को नहीं हर सकता है ये यहूदियों की धारणा थी उनकी प्रथा थी पुरानी विवस्टा में हम पढ़ते हैं इसलिए वे लोग याजगों के पास जाकर इस तरीके के बलिदान दिया करते थे और जब बली चड़ाई जाती थी प्यारे भाईयों और बेनों तो याजग उस मेमने का रक्त लेकर सब के लिए उसका लहू जो है वो बहा दिया गया बोलिए आमेन आमेन हालेलुईया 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 हालेलुई उपर आकाश के नीचे सारा अधिकार प्रदान किया है फिलिपियों के पत्र अध्याए दो पत्संख्या आठ और उससे आगे हम पड़ते हैं सारी स्रिष्टी उसके अधीन है उसे जीवन मृत्यू और भाग्य पर वर्तमान पर भूत काल पर स्रिष्टी पर स्वर्ग पर प्रित्वी पर सब कुछ पर अधिकार परमेश्वर ने उसे दिया है लेकिन फिर भी उसने उसकी बराबरी नहीं कि उन्होंने हमें उधारन दिया है येश्वर ने हमें उधारन दिया कि जैसा मैंने तुमारे साथ किया है वैसा ही तुम एक दूसरे के साथ किया करो अपने मित्रों के साथ तुम ऐसा ही किया करो इसलिए ईश्वर को जानिए ईश्वर को पहचानिए येसु को जानिए जो उसे जानने का प्रयास करते है जिनके जीवन में वो एंकाउंटर करता है उनका जीवन बदल जाता है और हमारे प्यारे भाईयो और बेनो हमारे जीवन में हम देखते हैं कि ऐसे कई लोग हैं जिनका जीवन परमेश्वर ने बदल दिया और उन में से एक सादू सुंदर सिंग की हम बात करते हैं जिनका की जीवन बदल गया जब उन्होंने येशु मसी को जानना चाहा, देखना चाहा, उनके विशे में जानना चाहा, उस खोज को करना चाहा, उस मुक्ती को प्राप्त करना चाहते थे जो अन्यत्र उन्हें कहीं ना मिली और येशु ने उन्हें अपना अनुगरे प्रदान किया, अपना अनुभव प्रदान किया और उनका पूरा जीवन बदल गया बाइबल में हम पढ़ते हैं कि जब उसके विशे में जब उसने येशु को मिलना चाहा देखना चाहा तो उसका जीवन बदल गया प्यारे भाई और बैनों येशु इस दुनिया में इसलिए आया कि आपका और मेरा जीवन बदल जाए येशु इसलिए इस दुनिया में आया कि हम सत्य को जान जाएं येशु इसलिए इस दुनिया में आया कि हम सत्य को जाने और सत्य हमें स्वतंत्र करें येशु इसलिए इस दुनिया में आया कि मैं और आप पाप की गुलामी से अजाद रहें शैतान का हमारे ओपर कोई वश ना चले और इसलिए बाइबल कहती है कि उसने मौत पर फता पाया उसने क्रूस पर अपने प्राण निचावर कर दिये इसलिए संत पॉलुस कहता है ओ मृत्यू कहां है तेरी विजे हैं कहां है तेरा दंश क्योंकि इस दुनिया का सबसे कड़वा सच जो है वो मृत्यू है इस दुनिया का सबसे कड़वा सच जो है वो मृत्यू है लेकिन येशू ने मृत्यू पर फता पाया और प्यारे भाईयो और बेनो जब येशू ने मृत देने की कोशिश करता है मारने की कोशिश करता है फांसी लगवाने की कोशिश करता है अहराने की कोशिश करता है वो आपको गिराने की कोशिश करता है वो आपका सब कुछ बरबाद करने की कोशिश करता है वो आपको भटकाने की कोशिश करता है वो आपको तोड़ने की कोशिश करता है वो आपके परिवार को विखेरने की कोशिश करता है आपके नौजवान बच्चों को आपसे दूर करने की कोशिश करता है इसके विपरीत येशु प्यारे भाईों और बैनों जीवन देता है येशु उद्धार देता है वो चंगाई देता है, लोगों का जीवन बदलता है, जितनों ने उसे ग्रहन किया है, उनका जीवन आनंद में है, जितनों ने उसको ग्रहन किया है, उनके जीवन में संतुष्टी है, जितनों ने उसमें विश्वास किया है, उन्होंने चंगाई प्राप्त की है, जितनों न केवल किताबी ज्यान के द्वारा येशु को समझने का प्रयास करें परन्तु प्रैक्टिकल नॉलेज में भी हम रोज मर्रा की जिंदुगी में भी येशु को अनुभव करने की कौशिश करें अपने हर छोटे बड़े काम में चाहे वो बिजनस हो चाहे वो अन्यत्र किसी ज इशु की कृपा में बढ़ने का प्रयास करें हर दिन अपने आपको कोशिश करें ये देखने के लिए कि बाइबल हमें बताती है कि हमारा कृपा का स्तर जो है वो बढ़ता जाए हमारी कृपा का स्तर जो है वो बढ़ता जाए तो इससे हमें पता लगेगा कि हम अनुगरे में बढ़ रहे हैं लेकिन अगर हमारे जीवन में ये फल दिखाई नहीं देता है तो वास्ता में हम अनुगरे में बढ़ नहीं रहे हैं इसलिए प्यारे भाईयों और बेनों रोज मर्रा की जिंदगी में येशु की बातों को अनुबव करने का उसकी कृपा में बढ़ने का प्रयास करें हालेलुया येशु की सुथी हो येशु को धन्यवाद येशु की अराधना हो येशु की महिमा हो येशु को धन्यवाद तो सबसे पहली बात प्रभू की वानी पर ध्यान दे प्रभु की वाणी पर ध्यान दे जब हम उसकी वाणी को सुनते हैं तो वो हमें जीवन में आत्मा से भरपूर करती है और हमें जीवन प्रदान करती है क्योंकि लिखा है ये शाय नभी का गरंद अध्याय पच्पन पत संक्या 3 में कान लगा कर सुनो और मेरे पास आओ मेरी बातों पर ध्यान दो और तुम्हारी आत्मा को जीवन प्राप्त होगा कहता है मेरी बातों पर ध्यान दो और तुम्हें क्या होगा जीवन प्राप्त होगा नितिवचन सुक्तिगरंथ अध्याए 4 पत संक्या 20 में लिखा है कि पुत्र मेरी बातों पर ध्यान दो कान लगा कर मेरी शिक्षा को सुनो उसे अपनी आखों से ओजल न होने दो उसे अपने हिर्दे में संजोय रखो और वह तुम में नवजीवन का संचार करेगी वह तुम्हारे शरीर को स्वस्थ रखेगी बोले आमेन आलेलुया रभु का वचन कहता है पत्र मेरी बातों पर ध्यान दो कान लगा कर मेरी शिक्षा सुनो उसे अपनी आखों से ओजल न होने दो उसे अपने हिर्दे में संजोय रखो वह तुम्हे नवजीवन का संचार करेगी वह तुम्हारे शरीर को स्वस्थ रखेगी हालेलुया कितनी अच्छी बात है कितना सुन्दर मंत्र है जीवन चाहते हैं कहता है मेरी बातों को सुनो स्वास्त चाहते हैं कहता है मेरी बातों को ध्यान से सुनो, उसको अपनी आखों से ओजल ना होने दो, मेरी शिक्षा पर ध्यान दो, देखो मैं तुम्हें जीवन प्रदान करूंगा, क्यों क्यों कि मेरी शिक्षा तुम्हें क्या करती है, जीवन प्रदान करती है, तुम्हें उससे आत्मा और ज जीवन प्राप्त होगा लेकिन आप अपने आसपास और अपने ही जीवन में जाक कर देखिए कि हम में से कितने लोग उसकी वानी को सुनते हैं, उस पर चलने की कोशिश करते हैं, उसे समझने का प्रयास करते हैं। क्योंकि हम ऐसा नहीं करते हैं, इसलिए हम स्वस्त नहीं रहते हमारा मन अशान्त रहता है, हमारा मन प्रलोबन में भड़कता है, हमारा मन अनेक प्रकार की बुराईयों में फस जाता है और हम आशीश से वंचित हो जाते हैं। हम क्रपा में बढ़ नहीं पाते हैं। हमारी क्रपा का लेवल, ग्रेस का लेवल जो है, वो बढ़ता नहीं है। हम उमर में बढ़ते जाते हैं, बाल पकते जाते हैं, लेकिन आशीश का स्थर नहीं बढ़ता है। हम जहां के तहां ही रहते हैं। Bible कहती है वयोवरद वही है जो ईश्वर की शिक्षा पर ध्यान लगाता उसे अपने हिर्दे से संजोय रखता है पूरी श्रदा और भक्ती से द्रड़ता पूरवक उसकी शिक्षा का पालन करता है वही वयोवरद है वही उद्धार प्राप्त करेगा आज लोग ईश्वर की आशी से वंचित है तो सिर्फ इसलिए क्योंकि वो बचन को ग्रहन नहीं करते हैं इसलिए येश्व ने एक सुन्दर द्रिष्टांत सुनाया एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला बोते बोते कुछ बीज जो थे अच्छी भूमी पर गिरे और कुछ रास्ते के किनारे कंकड वाली भूमी पर गिरे और कुछ जाडियों में गिरे जो इदर उदर रास्ते के किनारे जल्दी से उग आए सूरज का ताप लगने से जल्दी मुर्जा गए क्योंकि उनमें जड़ गहरी नहीं थी कुछ जो काटों में गिरे जाड़ियां बड़ी हो गई और उन्होंने क्या किया जैसे ही वो बड़े होने लगे उपर से दबा दिया लेकिन कुछ जो अच्छी भूमी पर गिरे थे वो उगे पौधा बना और उनमें से कोई साथ गुना कोई सत्तर गुना और कोई सो गुना फल लाया प्यारे भाई और बेनो हमारा हिर्दे ये वो भूमी है जिस पर ये बीज बोया जाता है पत्रीली भूमी ये वो भूमी है कठोरता की भूमी कठोरता की भूमी जो वचन सुनते तो हैं लेकिन कठोर हिर्दे के हैं इसलिए उस पर चलने का प्रयास नहीं करते उसे ठुकरा देते हैं जाडियां, जंगली जाडियां, कटीली जाडियां इस संसार के प्रलोबन है, माया जाल है जो इस वचन को बढ़ने नहीं देता है लेकिन किसान ने जो बीज बोया था प्यारे भाईयों और बेनों, वो तो अच्छा ही बीज बोया था किसान जब बीज बोता है, तो वो निश्चित करता है कि उसका एक-एक दाना अच्छा हो लेकिन बीज में, हर दाने में अपनी छमता है आप इतने लोग बचन सुन रहे हैं आपका हिर्दे अलग अलग छमता वाला हिर्दे हे और अलग अलग तरीके से ये क्या करता है फल उत्पन करता है कोई 60 गुना तो कोई 70 गुना कोई 100 गुना सब में अलग अलग फल देने का प्रयास करता है जो जितनी ज़्यादा मेहनत करता है वो उतना अधिक फल लाता है प्यारे भाई और भेना जो जितना ज़्यादा परमेश्वर के नस्दीक रहता है जितनी ज़्यादा अच्छी भूमी में रहता है जितनी ज़्यादा गहराई में रहता है जितना ज़्यादा विश्वास में रहता है वो उतना ही ज़्यादा फल उत्मन करता है लेकिन जो माया जाल में फस जाता है जो पत्रीली भूमी पर यानि की कठोरता का जीवन व्यतीत करता है वो बहुत जल्दी निराश हो जाते हैं इसलिए प्रवक्ता ग्रंत लिखता अध्याए दो पत संक्या तीन में इश्वर से लिप्ते रहो ताकि अंत में तुम्हारा कल्यान हो कुछ लोग सोचते हैं अभी कल्यान हो जाए अभी मिल जाए प्रवक्ता कहता है तुम इश्वर से लिप्ते रहो ताकि अंत में तुम्हारा कल्यान हो हलेलुईया येशु की स्तुती हो येशु को धन्यवाद येशु की अरादना हो येशु की महिमा हो येशु को धन्यवाद तो परमेश्वर ये कहता है कि मैं भी उनी लोगों पर कृपाद रिष्टी करता हूँ जो विनम्र और पश्चतापी है जो मेरा वचन सुनते उन पर चलते है ये शाय नभी के अगरंत अद्याए 66 पत संक्या 2 उसका दूसरा भाग कि परमेश्वर ऐसे लोगों पर दया करता है जो विनम्र है जो पश्चतापी है फलुत्पन करने के लिए प्रयास करते है आत्मत्याग करते है जो उसकी सेवा में रहते हैं विनम्रता का जीवन जीते हैं जो अन्याई बनते हैं ये परमेश्वर ने अपना वचन ये शुने रोज सुबा से लेकर शाम तक वचन सुनाते थे, ऐसे ही बोलते थे, यही शिक्षा देते थे, धन्य है वे लोग जो मेल मिलाप करते हैं, धन्य है वे लोग जो वचन के भूखें और प्यासे हैं, धन्य है वे लोग जो परमेश् तो आप परमेश्वर की नजरों में धन्य माने जाएंगे क्योंकि उसने कहा येसुने कहा बाइबल में बताती है कि अगर तुमने छोटे से छोटा काम किस मेरे भाई किसी भी एक व्यक्ती के लिए जो कितना भी छोटा क्यों ना हो के लिए किया तो तुमने मेरे लिए किया एक गलास ठंडा पानी अगर तुमने मेरे नाम पर इन छोटे विक्तियों में से किसी एक को फिला दिया तो ये काम तुमने मेरे लिए किया है तो प्रिये जनो हमारी आवशक्ता चंगाई नहीं है याद रखना, हमारी आवशक्ता ग्या है? उद्धार है हमारी आवशक्ता चंगाई नहीं हमारी आवशक्ता उद्धार है हमारी आवशक्ता हमारे बिजनस की उन्नती नहीं हमारा उद्धार है कई लोग प्राथना करते है कि हमारा गल्ला बढ़ता जाए उस पर आशी शाती जाए उस पर इतना पैसा आता जाए अरे भाई नहीं होगा नहीं होगा क्योंकि प्रभु का गणित थोड़ा अलग है प्रभु का गणित जानते हैं कैसा है मत्ति का सूजमाचार अध्याय थे पत संख्या छे प्रभु का बचन ये कहता है कि तू सबसे पहले इश्वर और उसके रज्ज की धार्मिक्ता की खोज कर और तब तुम्हें ये मिलेगा ये प्रमेश्वर का गणित है हम उसकी कृपा में बढ़ने का प्रयास करें क्योंकि हमारी आवशक्ता चंगाई नहीं हमारी आवशक्ता पैसे की बड़ोतरी नहीं हमारी आवशक्ता सांसारिक चीजों की उन्नती नहीं परन्तु हमारी आवशक्ता जो है परमेश्वर के अनुग्रह में बढ़ना परमेश्वर की धारमिक्ता में बढ़ना परमेश्वर के वचन में बढ़ना जब हम इसमें बढ़ते हैं तो बाकी की चीज़े यूही आती जाएंगी क्योंकि अगर मन चंगा है तो कहते हैं कठोती में गंगा है अगर मन शान्त है तो हड़ियां भी स्वस्त रहेंगी अगर मन शान्त नहीं है तो हड़ियां स्वस्त नहीं रहेंगी और मन शान्त नहीं है तो आपको पता नहीं चलेगा कि क्या पहले करना है और क्या बाद में करना है कौन से कारियों को करना है आप विछलित रहेंगे आप में से बहुत सरे लोग अभी बहुत विछलित है कल आपने क्या करना है किसका उधार लाना है किसका देना है किसके इंस्टॉल्मेंट्स भरने है कल कहां से पैसा जुटाना है कल कैसे आएगा क्या होगा येशु ने कहा कल की चिंता कल को करने दो आज की मुसीबत आज के लिए काफी है तुम वर्तमान की चिंता करो तुम क्यों चिंता करते हो मैं तुमारे साथ हूं कहता है इन चिडियों को देखो क्या दो पैसे में गोरिया नहीं मिलती क्या परमेश्वर जिसने इने कि बगैर कोई भी आस्मान से नीचे नहीं गिरती है आप मेंसे कितने लोग हैं जिनको परमेश्वर भर पेट खिलाता है आप मेंसे कितने लोग हैं आपकी दुकानदारी जो है बहुत अच्छी चलती है परन्तु आपकी सोच जो है वो तो ये है कि मुझे बहुत मिल जाए जिस दिन बहुत मिल जाएगा उस दिन आप परमेश्वर से दूर चले जाएंगे इसलिए वो आपको उतना ही देता है जितना कि आपके लिए जरूरी है इसलिए एक सुन्दर उधारण मैंने आपको दिया था जब जके उसके विशे में पढ़ते हैं तो जके उसको याद आया कि उसके लिए कितना परियाप्त है उसने कहा मैं अपनी संपत्ती का आधा भाग बेचूंगा और गरीबों में बाटूंगा क्योंकि उसकी मुझे आवशक्ता नहीं है वो विर्त में मैंने अपने घर में रखा हुआ है उसके बाद जिसका मैंने लिया है उसको चार गुना वापस करूँगा तो अगर उसने उसके पास सो रुपे थे तो उसने पचास रुपे क्या कर दिया गरीबों में बाट दिया उसके बाद उसने चार गुना लोगों को लोटाया, मतलब 40 रुपे और क्या कर दिये, लोगों को चार गुना लोटा दिये, अब कितने बचे उसके पाद 10 रुपे, जो उसके लिए परयाप्त थे, जो उसके सुकून के लिए परयाप्त थे, जो उसकी शान्ती के लिए परया रोज रात को उसे लिस्ट बनाने की जरूरत नहीं थी, मैं यह नहीं कहता कि प्लैन नहीं करना चाहिए, आप योजना बनाएं, बाइबल कहती है, सफलता परमेश्वर पर निर्बर है, योजना बनाईए, लेकिन प्रभु के अनुगरे में रहकर बनाईए, आप प्लैनिंग कीजिए, परमेश्वर से पूछ के कीजिए, आप अपनी योजनाओं को सार्तक सिद्ध गरना चाते हैं, बशर्ते की परमेश्वर आपके साथ है, और वो वादा करता है, अगर तू मेरे साथ रहेगा, तो मैं भी तेरे साथ रहूँगा, अगर तू मुझ में रहेगा, तो इसलिए बचन सुनते रहे और उस पर चलने की कोशिश कीजिए हमारा जीवन जो है ये एक तपस्या है हमारा जीवन ये तपस्या है अनुग्रे कमाना एक दिन का काम नहीं है इसके लिए तपस्या करनी है हर दिन अपने आपको ट्रेन करना है Every day we need to train ourselves to receive the anointing दूसरी बात नित प्रते दिन धन्यवाद और प्राइष्चित के निवेदन प्रभू को आप लोग समर्पित करते रहे और चوتhtी बात मैंने आप से कही कि परमेश्वर के अनुग्रे में आप बढ़ें और उसको अनुभव करें और मैंने आपसे कहा कि परमेश्वर की इच्छा पर आप लोग चलने का पूरा-पूरा प्रयास करें पाँचमी बात प्रभु के सानिद में रहने की कोशिश करें छटमी बात परमेश्वर को ऐसा देखें जैसा वो है और सातमी बात अपने आपको ईश्वर को समर्पित करें अपने परिवार को समर्पित करें क्योंकि हम उसके बिना अधूरे हैं क्योंकि येश्व ने कहा मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते आठमी बात इमानदारी और वफधारी को आप अपने गले में पहन लें दसमी बात नौमी बात प्यारे भाई और बहनों प्रभु का घर बनाते जाईए जैसा वो चाथा है वैसा करते जाएए और आपका घर भी बनता जाएगा और जैसा आप चाते हैं आपकी योजना को भी वो पूरा करता जाएगा आमेन पवित्रात्मा ने हमें इस वचन को सुनने और समझने का वरदान दिया है वैवारिक शिक्षा, आध्यात्मिक शिक्षा, वचन में बढ़ने की शिक्षा परमेश्वर का अनुगरे प्राप्त करने का ज्यान प्रभुनेया में दिया है आई हम धन्यवाद करें प्रभु हमें आशीश प्रधान करें